तो आज हम बनाने वाले हैं हमारे यूपी बिहार की बहुत ही ट्रेडिशनल और फेमस फूड। इसे आप भोजन भी कह सकते हैं। जी हाँ, लिट्टी चोखा या फिर बाटी चोखा कह लीजिए। इसे बनाने का तरीका तो बिल्कुल ही ट्रेडिशनल रहेगा, मगर इसे हम पकाएँगे aape pain में बिल्कुल नए तरीके से। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो हाय एवरीवन, मैं श्रद्धा आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल Shradha Home Life में। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो चलिए बनाते हैं हम लिट्टी चोखा। तो लिट्टी चोखा बनाने के लिए हम 200 ग्राम के लगभग ये सत्तू लिए हैं। दोनों सत्तू को मिलाकर ये मिक्स कर लिए हैं। तो हम लिए हैं चना का सत्तू और साथ में दो चम्मच लिए हैं जौ का सत्तू। अगर आपके पास जौ का सत्तू अवेलेबल ना हो तो आप केवल चने के सत्तू में ही इसे बना सकते हैं। बहुत बढ़िया बनती है ये रेसिपी। तो अब हम लिट्टी की जो स्टफिंग बना रहे हैं तो इस सत्तू में हम मिक्स करेंगे एक बड़े साइज का बारीक कटा हुआ प्याज और इसमें आधा चम्मच के लगभग कटी हुई बारीक अदरक हम डालेंगे और इसमें डालेंगे एक चम्मच भरकर लहसुन कटी हुई, क्योंकि लहसुन से इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। और जो बची हुई लहसुन है उसे हम चोखा में यूज करेंगे। एक चम्मच भरकर हम डालेंगे इसमें कटी हुई हरी मिर्च। अगर आप तीखा कम खाते हो तो मिर्च कम ही लें। और इसमें अब हम डालेंगे अचार का मसाला। अगर आप लोगों के पास ये मसाला अवेलेबल ना हो तो आप आमचूर पाउडर या नींबू का रस भी डाल सकते हैं, उससे भी टेस्ट बढ़िया आता है। तो इस मसाले को इसमें अब हम ऐड कर ले रहे हैं। और अब डालेंगे हम इसमें मंगरेल अजवाइन, आधे चम्मच के लगभग है। इसे हाथों से रगड़ के डालने पर ना इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। और अब इसमें आधे चम्मच से भी कम हम डालेंगे कुटी हुई काली मिर्च। आधा चम्मच से ही थोड़ा सा कम हम डालेंगे हल्दी पाउडर, जिससे कि इसका कलर बहुत बढ़िया आएगा। थोड़ी सी कटी हुई हरी धनिया की पत्ती और एक चम्मच भर कर हम डालेंगे इसमें सरसों का तेल, जो कि इसके लिए बहुत ही ज़रूरी है। और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम डालेंगे नमक। और इन सबको अब अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तेल थोड़ा ज़्यादा भी आप डाल सकते हैं, जैसा आपको खाना हो, जैसा आपको टेस्ट पसंद हो वैसा आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो स्टफिंग एकदम भुरभुरी ना बने इसके लिए इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जब इसकी स्टफिंग एकदम भुरभुरी रहेगी ना तो जब आप लिट्टी को तोड़ेंगे तो सत्तू सारा बिखर जाएगा। तो थोड़ा सा एक दो चम्मच के लगभग पानी ऐड करना ज़रूरी होता है और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। तो इसे अब हम रख देते हैं ढक करके और अब हम बनाने चलते हैं चोखा की रेसिपी। तो चोखा बनाने के लिए हम बैगन को पका लेंगे। दो बैगन लिए हैं, छोटे साइज के ही हैं, अभी तो बड़े साइज के बैगन मिल नहीं रहे हैं। और दो टमाटर लिए हैं। और ये जो जाली आप देख रहे हैं इसी में हम बैगन और टमाटर को पकाएंगे। जब हम कोई भी चीज़ें तलते हैं ना तो ये तलने वाली झंझरा टाइप का था, तो जो टूट चुका था, इस तरह का सपोर्ट पीछे नहीं था, तो ये बहुत जल्दी ही टूट गया।
तो हमें समझ में नहीं आ रहा था कि इसका यूज़ कहाँ करें तो अभी इसका यूज़ समझ में आया है कि ये पकाने के लिए सबसे बेस्ट रहेगा। तो आज हम इसी में पकाने वाले हैं, क्योंकि गैस पर रखने के लिए मेरे पास कोई जाली नहीं थी कि हम बैगन और टमाटर पकाएँ। तो इसी में हम पकाएँगे और सबसे बढ़िया इसका यूज़ भी है। तो आप लोगों को एक टिप दे देते हैं कि जब भी इस तरीके की तलने वाली चीज़ें खरीदे तो पीछे से सपोर्ट देख कर खरीदें ताकि वो जाली निकल कर बाहर ना आए तलते वक्त। तो अब हम गैस को जला लेंगे और मीडियम फ्लेम पर ही गैस हम रखेंगे और सारी चीज़ें हम पका लेंगे बैगन और टमाटर इस तरीके से। इसमें बहुत आसानी से पक जा रही थी। और जब बैगन इस तरीके से पक कर एकदम सॉफ्ट हो जाए ना, तब इसमें हम लहसुन की कलियों को दबा देंगे। हम स्टार्टिंग में लहसुन की कली और मिर्च को नहीं डाले थे, क्योंकि जब आप शुरू में ही बैगन में डाल देते हैं इसे और जब इसे पकाते हैं ना तो वो सारी बाहर निकल जाती है। अब इस वक्त पर ऐड करने से ये होता है कि बैगन भी बढ़िया से पक जाएगी और लहसुन की कलियाँ जो है वो भी सॉफ्ट हो जाएँगी। और ये लगभग पक चुकी है तो अब हम इसे हटा लेते हैं। और अब चलते हैं हम लिट्टी के लिए आटा लगा लेंगे। तो लिट्टी के लिए हम आटा लगाएँगे, ये लगभग 500 ग्राम के आटा है। आप अपने फैमिली के अकॉर्डिंग ही आटा लें और इसमें हम डालेंगे नमक टेस्ट के लिए और इसमें हम मंगरेल अजवाइन को हाथों से रगड़ के डाल देंगे। अगर ऐसे ही हम आटा गूँथ देंगे तो लिट्टी का फिर स्वाद बढ़िया नहीं आएगा। और लिट्टी थोड़ी सॉफ्ट बने, इसके लिए इसमें हम थोड़ा सा एक दो चम्मच के लगभग तेल ऐड किए हैं। और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इस आटे को एकदम सख्त डो लगाना है। जिस तरह की कचौड़ी का आटा हम गूँथते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही। और इसे एकदम से पानी डालकर नहीं गूँथना है हल्की हल्की पानी से इसे गूँथना है। तो चलिए आटा भी हम गूँथ ले रहे हैं खूब बढ़िया से। और इसे जितना सख्त डो आप लगाएँगे ना, लिट्टी उतना ही बढ़िया बनेगी। इस तरीके से पानी छींट छींट कर इसे अच्छे तरह से गूँथ लें। तो आपको पता चल रहा होगा देखने से कि कितना अच्छा आटा गूँथ कर तैयार हुआ है, थोड़ा सख्त ही है। तो आटा भी बिल्कुल तैयार है, स्टफिंग भी तैयार है, बैगन टमाटर भी पक चुके हैं। तो चलिए इसे अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो बैगन खूब बढ़िया से पक चुके हैं तो उसे हम अब थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे, तभी चोखा हम बनाएँगे। और इस जाली पर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया से ये पक चुका है। तो कभी कभार टूटी फूटी चीज़ें भी यूज में आ जाती हैं। और ये जो स्टफिंग हम मिक्स करके रखे थे तो इस स्टफिंग में सारी चीज़ों का जो फ्लेवर है आ चुका है। तो चलिए अब हम लिट्टी बनाना शुरू करते हैं। तो लिट्टी बनाने के लिए इस तरीके से हम आटा की छोटी सी लोई काट लेंगे और इसे पहले गोल कर लेंगे हाथों से।
अगर आपको स्टफिंग करने में दिक्कत आती हो तो थोड़ा सा आप इसे बेल भी सकते हैं, बेल कर स्टफिंग कर सकते हैं। और नहीं तो इस तरीके से जो गोल लोई बनाएँगे तो अंगूठों की हेल्प से इसे बीच में दबा दबा कर एक कटोरी का शेप दे दें। और जब ये चारों तरफ़ से बढ़िया कटोरी की तरह बन जाए तब इसमें स्टफिंग को भर दें, बिल्कुल इस तरीके से। और स्टफिंग आपकी गिरेगी नहीं क्योंकि एक अंगूठे से ना स्टफिंग को नीचे दबाएँ और बाकी लोई को समेटते हुए ऊपर की ओर ले आएँ और ये खूब बढ़िया से गोल बनकर तैयार हो जाती है और अंत में इसे बंद कर दें। और हथेलियों की हेल्प से इसे एकदम गोल गोल कर लें। जब हम तलते हैं या फिर आग में सेकते हैं तो थोड़ा चपटा कर लेते हैं, लेकिन हम aape pain में बनाने वाले हैं तो इसे हम गोल गोल ही रखेंगे, बिल्कुल इस तरीके से। तो चलिए सारी लिट्टी को हम बनाकर पहले तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए सारी लिट्टी बनकर तैयार है। तो चलिए अब हम सेक लेते हैं। और इसे बनाने का तरीका तो बिल्कुल ट्रेडिशनल है, रेसिपी बहुत ही ट्रेडिशनल है, लेकिन पकाएँगे इसे हम थोड़ा नए तरीके से aape pain में। ये बिल्कुल ही नहीं लगेगी कि आग में पकी हुई नहीं है और स्वाद तो इसका ज़बरदस्त होता ही है। अब हम थोड़ा हाई फ्लेम पर जो aape pain है उसको गर्म कर लेंगे ताकि चारों तरफ़ से ये गर्म हो जाए। फिर इसका फ्लेम हम लो कर देंगे और अब इसमें हम डालेंगे लिट्टी को और गैस का फ्लेम हम कम ही रखेंगे, एकदम मीडियम से कम, और तब इसे हम सेकेंगे। और इसी aape pain में हम तेल का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि जब आप इसमें तेल या रिफाइंड डालकर सेकेंगे लिट्टी को तो ऊपर का भाग बहुत जल्दी ही पक जाएगा और नीचे से लिट्टी कच्ची रह जाएगी। तो इसमें कोई भी तेल का यूज़ नहीं करना है, इसे ऐसे ही डालकर थोड़ी देर के लिए ढक दीजिए। एकदम स्लो फ्लेम रहेगा गैस का और इसे ढककर पाँच मिनट आप पकने दीजिए, ये खूब बढ़िया से पककर तैयार हो जाती है बिल्कुल इस तरीके से। और इसका ढक्कन हम इसमें यूज नहीं कर रहे हैं क्योंकि लिट्टी बड़ी बड़ी है तो इसलिए हम थाली का यूज किए हैं। तो अब इसे हम पकने देते हैं और ये बैगन और टमाटर भी ठंडे हो चुके हैं तो चलिए इसे भी अब हम छील ले रहे हैं। और आप देख सकते हैं कि बैगन पर हम तेल नहीं लगाए थे, फिर भी ये कितना बढ़िया से इसके छिलके उतर रहे हैं। तो चलिए इन सब चीज़ों को हम छील कर रख लेते हैं। तो ये देखिए इसमें जो भी लहसुन है उसे देख देख कर उसे चम्मच की हेल्प से आप दबा दबा दीजिए ताकि खूब बढ़िया से लहसुन इसमें मिक्स हो जाए। और चोखा बनाने के लिए हम दो उबले हुए आलू का भी यूज किए हैं। और इसी तरीके से चोखा आप बनाइए। आलू, बैगन, टमाटर का चोखा सबसे बढ़िया लगता है खाने में। और अब देखिए इस लिट्टी को हम देख रहे हैं थोड़ा थोड़ा ये पक चुका है।
तो आप इसे चारों तरफ़ से उलट पुलट कर सेक लें। ये देखिए इसका कलर कितना बढ़िया आया है। इसमें कोई भी तेल और रिफाइन लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आपको गैस का फ्लेम थोड़ा कम लगे या लगे कि टाइम लग रहा है तो थोड़ा सा आप ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तो चलिए लिट्टी को हम फिर से ढक देंगे ताकि खूब बढ़िया से पक जाए और अब हम चोखा बना लेंगे। इसे हाथों की सहायता से हम इस तरीके से मैश कर लेंगे और ये बनकर तैयार हो चुका है चोखा। तो अब इसमें हम डालेंगे कुछ टेस्ट के लिए मसाले। तो इसमें जो बची हुई लहसुन है वो हम डालेंगे। अगर आप चाहें तो लहसुन को कूट कर भी डाल सकते हैं, लेकिन जो कटी हुई बारीक लहसुन होती है ना, उसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। तीखे के लिए इसमें हम मिर्च डाले हैं, थोड़ा सा अदरक डाले हैं और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डालिए और सरसों का तेल थोड़ा ज़्यादा इसमें डालिएगा, इससे टेस्ट इसका बहुत ही बढ़िया आता है। तो ये चोखा बनकर तैयार हो चुका है। बहुत लोग इसमें प्याज भी यूज़ करते हैं, लेकिन इसमें हम प्याज यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि वो चोखा का जो टेस्ट है उसको मीठा कर देगा। और अंत में हम डालेंगे इसमें धनिया की पत्ती कटी हुई और इन सबको अब अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो लीजिए बनकर तैयार हो चुका है आलू बैंगन का चोखा, भरता जिसे कहते हैं लोग। और ये लिट्टी भी लगभग हमारी आधी पक चुकी है। तो ये देखिए इसका कितना बढ़िया कलर आ रहा है। और बीच में जो aape pain के बीच में जो लिट्टी है वो थोड़ी ज़्यादा सिक जाती है। तो क्या कीजिए आप कि साइड साइड की जो लिट्टी है उसे चेंज कर दीजिए, कभी बीच में कर दीजिए, बीच वाला किनारे कर दीजिए और इसे बराबर से उलट पुलट कर सेक लीजिए। तो ये देखिए लिट्टी कितनी बढ़िया से पककर तैयार हो चुकी है। बिल्कुल लग रही है जैसे आग में सेकी हुई हो। तो अभी ये थोड़ा सा और पकेगा तो इसे पाँच मिनट के लगभग थोड़ा सा हम और सेक लेंगे। तो इस तरीके से बीच वाली लिट्टी को आप साइड कर दें और जो साइड वाली लिट्टी कम सेकी हुई है तो उसे आप बीच में कर दें। और अब पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं ये लिट्टी बहुत बढ़िया से तैयार हो गई है। थोड़ा वक्त लगता है इसमें क्योंकि आप लिट्टी जब बनाते हैं तो वो मोटी मोटी लिट्टी होती है, रोटी तो होती नहीं है तो उसे सेकने में वक्त लगता है। और आप देख सकते हैं कि लिट्टी बिल्कुल क्रैक आ चुका है इसमें, साइड साइड से ये थोड़ी फट चुकी है। और जब लिट्टी में दरारें आ जाए, वो थोड़ी फट जाए तो आप समझ जाइए कि ये लिट्टी खूब बढ़िया से ये पक चुकी है। तो अब ये बिल्कुल तैयार है, सारे लिट्टी में थोड़े बहुत क्रैक्स आ चुके हैं तो अब हम इसे निकाल लेंगे।
अगर आपको सेकने में दिक्कत हो तो इस तरीके से अप्पे को घुमा घुमा करके भी आंच पर सेक सकते हैं। तो लगभग सभी लिट्टी में दरारें आ चुकी हैं। तो चलिए अब हम उसे निकाल लेते हैं और जो बची हुई लिट्टी थी उसे भी इसमें हम डालकर सेक लेंगे। तो चलिए आपको अब हम दिखाते हैं कि लिट्टी हमारी कैसी बनकर तैयार हुई है। aape pain में बहुत ही नए तरीके से बना है और बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हुई है। तो ये देखिए लिट्टी सारी पक चुकी है। तो अगर आप चाहें तो इसके ऊपर सरसों का तेल भी लगाकर खा सकते हैं, घी भी लगाकर खा सकते हैं। बहुत लोग क्या करते हैं कि लिट्टी को ही घी में डिबो देते हैं, लेकिन हम वैसा नहीं करने वाले हैं। जैसे हमारे घर में पहले हमारी मम्मी और दादी हमें बनाकर खिलाती है, हम बिल्कुल वही तरीका फॉलो करेंगे। तो इन हथेलियों पर हम घी लेंगे, अगर आप चाहें तो सरसों का तेल भी ले सकते हैं और इस तरीके से लिट्टी के चारों तरफ लगा देंगे। और यही तरीका सबसे बेस्ट है। बहुत लोगों को पता होगा जिनके घरों में ये बहुत पहले होता होगा, बनता होगा या फिर खाए होंगे इस तरीके से। तो इस तरीके से लगाने से ना लिट्टी ऊपर से एकदम सॉफ्ट हो जाती है। तो इस तरीके से हम लिट्टी को घी में लपेट देंगे। तो लीजिए बनकर तैयार है एकदम ट्रेडिशनल फूड यूपी बिहार का लिट्टी चोखा। तो चलिए इसे अब हम सर्व करते हैं। तो आप भी इस तरीके से लिट्टी ज़रूर बनाएं और आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरा ये लिट्टी चोखा बनाने का तरीका आपको कैसा लगा। और अब इसके साथ हम सर्व कर रहे हैं ये अचार, और इस अचार की रेसिपी की वीडियो मैं अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ। बहुत ही बढ़िया अचार बनते हैं, बहुत ही बढ़िया तरीके से बनाना मैं सिखाई हूँ, तो एक बार ज़रूर जाकर देखिएगा। ये सालों साल चलने वाला अचार है। तो लीजिए बनकर तैयार है यूपी बिहार की फेमस लिट्टी चोखा। और इसे देखिए, हम इसे फाड़ कर भी देख रहे हैं, कितना बढ़िया से ये अंदर से भी पक चुका है, एकदम सॉफ्ट हो चुका है। अगर आपको पसंद हो तो इसके ऊपर से एक एक चम्मच घी डालकर खाइए, इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है। तो मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी, आप कब ट्राई करने वाले हैं इस रेसिपी को, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा ताकि मुझे भी अच्छा लगे। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद। और जिन लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंच सके और आप मुझे थोड़ा सपोर्ट भी कर सके। और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही बढ़िया बनती है ये रेसिपी। और aape pain में बनाने का तरीका बहुत ही नया है, बहुत ही बढ़िया है। तो बाय, राधे राधे।